Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम लोग एक और रिएक्शन देखने वाले हैं nucleophilic substitution of alkyl halide का। तो हमने काफी सारे ग्रुप से ऑलरेडी पढ़ रखा था, आज हम देखते हैं Substitution by NC group. अब इससे आपका क्या फॉर्म होगा, इससे क्या बनता है, फॉर्मेशन ऑफ, जैसे आपने पढ़ा था लास्ट वीडियो में सीएन ग्रुप से तो हमारा बनता था अल्काइल साइनाइड, तो यहाँ पर हमारा बनेगा अल्काइल आइसोसाइनाइड, या फिर हम क्या बोल सकते हैं इसको, अल्केन आइसोनाइट्राइल। अब इसको समझने के लिए सबसे पहले हम एक एग्जांपल लेते हैं। अगर हमने लिया कोई अल्काइल हैलाइड यानी आर बॉन्ड एक्स, जब हमने रिएक्शन कराया एनसी से यानी एन ट्रिपल बॉन्ड सी, ठीक है। अब यहाँ पर हमने रिएक्शन कराया तो इस पर एन पर आया प्लस चार्ज और सी पर आया माइनस चार्ज। अब इस पर प्लस और माइनस चार्ज क्यों आता है ये I hope आपको पता होगा। नाइट्रोजन जो होता है इसकी वैलेंसी होती है तीन। अब यहाँ पर आप देखिए इसके पास एक एक्स्ट्रा बॉन्ड लगा है, तीन और एक ये चार, इसलिए इस पर एक प्लस चार्ज आया क्योंकि एक बॉन्ड एक्स्ट्रा है। कार्बन की अगर मैं बात करूं तो इसकी वैलेंसी होती है फोर। अब यहाँ पर देखिए कितने बॉन्ड लगे हैं, तीन ही बॉन्ड लगे हैं, एक बॉन्ड कम है इसके पास, तो कम है तो हम यहाँ पे लगाएंगे माइनस, ज्यादा है बॉन्ड तो लगाएंगे हम प्लस, ठीक है। तो आर एक्स का हमने रिएक्शन कराया एनसी से, तो हमारा प्रोडक्ट क्या फॉर्म होगा, अब ये हेलोजन एक्स हमारा बाहर निकल जाएगा और ये एनसी हमारा अंदर आ जाएगा, तो फाइनली हमारा प्रोडक्ट बन जाएगा R bond N triple bond C. इस पर आया प्लस चार्ज, इस पर आया माइनस चार्ज और प्लस एक्स माइनस आपका बाहर निकल गया। आपने यहाँ पर एक्स माइनस को नहीं भी लिखा है कि ये बाहर निकल रहा है तो भी चलेगा। अगर आपने रिएक्शन डायरेक्टली ऐसे दिखा दिया आर बॉन्ड एक्स, यहाँ पर आपने दिखा दिया एन सी और डायरेक्टली आपने लिख दिया R bond N triple bond C, तो भी कोई इशू नहीं है, ठीक है। इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर हमने ले लिया सपोज कीजिए आर बॉन्ड एक्स यानी कोई अल्काइल हैलाइड ले लिया हमने, इसका रिएक्शन हमने कराया है ए जी सी एन के साथ, ठीक है। आर एक्स यानी अल्काइल हैलाइड का रिएक्शन हमने कराया ए जी सी एन के साथ, तो हमारा प्रोडक्ट क्या फॉर्म हो जाएगा, अब एक्स हमारा बाहर निकलेगा, ठीक है, तो आर के साथ क्या अटैच होगा, सी एन, तो हमारा प्रोडक्ट बनेगा R bond N triple bond C. अब एन पर क्या आएगा, एक प्लस चार्ज, इस पर आएगा एक माइनस चार्ज, प्लस हमारा क्या बन जाएगा, AgX। इसी चीज को भी मैं बता रही थी कि यहाँ पर जैसे हमने लिखा है एक्स माइनस हमारा बाहर निकला, अगर कहीं पर ये नहीं भी लिखा है तो भी आपको समझ लेना है कि एक्स हमारा बाहर निकल गया। अगर यहाँ तक भी रिएक्शन लिखा है तो भी ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ये हमारा बाई प्रोडक्ट यहाँ पे बन रहा है। जैसे यहाँ पर है Ag के साथ क्या आकर अटैच हुआ, ये आपका हेलोजन, तो बना N triple bond C plus AgX। अब यहाँ पर Alkyl Halide को हमने ले लिया C two H five B R, ठीक है, इसका हमने रिएक्शन करा दिया AgCN से। अब हमारा प्रोडक्ट क्या फॉर्म हो जाएगा, सी टू एच फाइव किसके साथ अटैच हो जाएगा, इसके साथ, ठीक है, और ये हमारा ब्रोमीन जो है ये बाहर निकलेगा और Ag के साथ जाकर जुड़ेगा। तो हमारा जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो क्या हो जाएगा, C two H five N triple bond C plus AgBr। अब यहाँ पर भी जो हम Alkyl Halide लेते हैं ये भी हमारा वन डिग्री का ही होता है। Alkyl Halide वन डिग्री का है, यानी कौन सा ये मैकेनिज्म शो करेगा, एस एन टू, यानी इसमें भी जो अटैक होगा वो कहाँ से होगा, बैक साइड से, attack from rear side. Back side से अटैक हो रहा है, it means आपका प्रोडक्ट बनेगा इन्वर्जन का प्रोडक्ट, ठीक है। तो इसको कहीं पर आप नोट डाउन कर लीजिएगा। Substitution by NC group में क्या होता है, हमारा फॉर्म होता है अल्काइल आइसोसाइनाइड या फिर अल्केन आइसोनाइट्राइल, ठीक है। अब इसमें आर एक्स हमने लिया कोई Alkyl Halide, इसका हमने रिएक्शन कराया एन ट्रिपल बॉन्ड सी से, तो हमारा प्रोडक्ट क्या बना, R bond N triple bond C, और ये हेलोजन हमारा बाहर निकल गया, ठीक है। ये एग्जाम्पल लेके मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया, इसको आप कहीं पे नोट डाउन कर लीजिए। अब अगर यहाँ पर किसी स्टूडेंट के मन में ये डाउट आ रहा है कि जब हमने लिया था C two H five B R plus हमने लिया था के सी एन, ठीक है, या फिर हमने क्या लिया था N A C N, last video में हमने ये पढ़ा था substitution by C N group. तो जब हमने ये लिया था तो हमारा प्रोडक्ट क्या फॉर्म हो रहा था, हमारा प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा था C two H five C N plus, अगर हमने के सी एन लिया तो बन गया हमारा के बी आर, ठीक है। अगर यहाँ पर हमने एन ए सी एन लिया होता तो बन जाता हमारा C two H five C N plus N A B R, ठीक है। अब यहाँ पर हमने लिया था अभी C two H five B R plus A G C N. अब यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट क्या फॉर्म हो रहा था, यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट फॉर्म हुआ C two H five, then बना हमारा एन ट्रिपल बॉन्ड सी, ठीक है, प्लस क्या बन गया A G B R, by product हमारा क्या बना ए जी बी आर.
तो अब अगर किसी के मन में ये डाउट आ रहा है कि अगर हमने यहाँ पर C two H five B R plus K C N लिया था और एन ए सी एन लिया था तो यहाँ पर प्रोडक्ट में हमारा सी एन फॉर्म हो रहा था, लेकिन यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट में एन सी फॉर्म हो रहा है, ठीक है। सी एन का भी यही मतलब है ना, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं सी ट्रिपल बॉन्ड एन। तो यहाँ सी एन हो रहा था बट यहाँ पर एन सी हो रहा है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, यहाँ पर भी सी एन क्यों नहीं फॉर्म हो रहा, यहाँ पर नाइट्रोजन पहले क्यों, कार्बन बाद में क्यों है? तो इसके पीछे ये रीजन है कि यहाँ पर जो के सी एन है ना आपका, के सी एन, के सी एन में ये जो आपका बॉन्ड है पोटेशियम और ये साइनाइड के बीच में, ये बॉन्ड है आयनिक बॉन्ड, ये आयनिक बॉन्ड है, इसको हम बोलते हैं प्रीडोमिनेटली आयनिक बॉन्ड, मतलब मुख्य रूप से ये आपका आयनिक बॉन्ड है, ठीक है। अब इस वाले की अगर मैं बात करूं AgCN, ठीक है, AgCN में ये जो हमारा बॉन्ड है ये है हमारा कोव, ये बॉन्ड है हमारा covalent bond, predominantly covalent bond, ठीक है, ये है हमारा प्रीडोमिनेटली कोवलेंट बॉन्ड। इसी रीजन की वजह से क्या होता है कि इसमें जब अटैक हो रहा होता है KCN में, तो ये आयनिक बॉन्ड होता है, तो इसमें क्या होता है कि जब अटैक बैक साइड से होता है तो अटैक हमारा ये कार्बन करता है, ठीक है, कार्बन हमारा पीछे से जाकर अटैक कर रहा है। अगर यहाँ पे जैसे अटैक हो रहा है तो Br बाहर निकला, बैक साइड से अटैक हुआ, तो वो अटैक किया आपका कार्बन ने पीछे से जाके, कार्बन ने किया है पहले, इसलिए यहाँ पर हमारे प्रोडक्ट में भी CN बनता है पहले। यहाँ पर AgCN की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर ये बॉन्ड है कोवलेंट बॉन्ड, इसलिए इसमें जो अटैक हो रहा होता है वो नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है ना वो जाकर कर अटैक करता है बैक साइड से। अब इसमें अगर आप देखें तो Br आपका बाहर निकलेगा, देन अटैक होगा, अटैक होगा बैक साइड से, बट इसमें कार्बन नहीं अटैक करेगा, नाइट्रोजन का जो लोन पेयर है ना ये बैक साइड से जाकर अटैक करेगा। नाइट्रोजन अटैक कर रहा है इसलिए यहाँ पे पहले बनता है NC, ठीक है। अब आपको ये चीज कैसे पता लगेगी कि ये कोवलेंट बॉन्ड शो कर रहा है, ठीक है, तो उसको थोड़ा सा हम डिटेल में समझ लेते हैं। इसको कहीं पर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं रफ कर रही हूँ उसको। होंगे तो आपको याद होगा हमने पढ़ा था एक फैजान्स रूल, ठीक है। इस रूल में हमने क्या पढ़ा था कि कोई सा भी जो आपका आयनिक कंपाउंड है या आयनिक बॉन्ड है वो कोवलेंट कैरेक्टर सबसे ज्यादा शो करता है कब, किस कंडीशन में, या तो हमारा जो कटायन है वो स्मॉल साइज का हो, ठीक है, जो हमारा कटायन है वो कैसा हो, स्मॉल साइज का हो, ठीक है, अनायन हमारा, अनायन हमारा कैसा हो, बड़े साइज का हो, ठीक है, कटायन छोटे साइज का हो, अनायन हमारा बड़े साइज का हो। या फिर एक और चीज उन्होंने बताई थी कि हमारे पास क्या हो, स्यूडो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, ऑफ कटायन, ठीक है। अब ये तो आपको क्लियर है, कटायन स्मॉल साइज का हो, अनायन हमारा बिग साइज का हो, या फिर ये हो स्यूडो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो ये चीज, ये दोनों टर्म तो आपको पता है कटायन और अनायन का। अब ये चीज क्या है स्यूडो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, ये हम कैसे निकालेंगे? अब सबसे पहले हम एजी का electronic configuration लिख लेते हैं। तो हमारा एटॉमिक नंबर कितना होता है सिल्वर का, 47। तो क्या हो जाएगा electronic configuration, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, then four S two, four P six, ठीक है। कितना हो गया, दो दो चार, छः दस, दो बारह, छः अठारह, दस अट्ठाईस, दो तीस, छः छत्तीस, ठीक है। हमें चाहिए 47, तो हो गया four P six, four P six के बाद क्या लिखेंगे हम, फाइव एस टू, कितना हो गया 38 हो गया ना आपका, दो दो चार छः दस दो बारह छः अठारह दस अट्ठाईस दो तीस छः छत्तीस दो अड़तीस, ठीक है। अब हमारे हमें कितना चाहिए, 9 इलेक्ट्रॉन्स हमें और चाहिए रिमेनिंग, तो वो कहाँ चले जाएंगे, फोर डी में, 9, ठीक है। तो ये हमारा electronic configuration हो जाएगा सिल्वर का, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, four S two, four P six, five S two, four D nine, ठीक है, 47 हो गए। अब यहाँ पर आप एक चीज देखिए, आपने ये पढ़ा होगा, जैसे हमने कॉपर के लिए भी पढ़ा था एक्सेप्शनल केस में, क्या होता है कि यहाँ पर है फाइव एस टू, यहाँ पर है फोर डी नाइन, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा था कि अगर तो कोई ऑर्बिटल हाफ फील्ड है या फिर कंप्लीटली फील्ड है तो वो ज़्यादा स्टेबल होता है। अब यहाँ पर आप देखिए फाइव एस टू है, बट यहाँ पर क्या फोर डी तो नाइन ही हो रहा है यहाँ पे। अगर ये फोर डी टेन हो जाए और फाइव एस वन हो जाए, मतलब हाफ तो फील्ड हो गया, मैक्सिमम तो दो ही इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं एस के अंदर, तो अगर हमने वन भी कर दिया तो हाफ फील्ड है, ये फुल्ली कंप्लीटली आपका फील्ड हो जाएगा अगर ये आपका फोर डी टेन हो जाए। तो यहाँ पर क्या होगा, ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके यहाँ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली क्या बनेगा आपका, यहाँ तक तो सेम रहेगा, ठीक है, फोर पी सिक्स। देन क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका फाइव एस, ये वन हो जाएगा और फोर डी आपका टेन हो जाएगा, ठीक है। बट इसमें कॉन्फ़िगरेशन लिखने में यहाँ पर हम कैसे लिखते हैं, यहाँ तक सेम लिखते हैं। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, फोर डी टेन लिखते हैं पहले, देन हम लिखते हैं फाइव एस वन, ठीक है। ए जी भी आपका एक्सेप्शनल केस के अंदर ही आता है, जैसे कॉपर आता है हमारा, ठीक है। तो हमारा प्रोडक्ट बन गया, हमारा electronic configuration ये बन गया one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, four S two, four P six. Then यहाँ से आप आ जाइए यहाँ पे फोर डी टेन और फाइव एस वन। अब ये मोर स्टेबल है आपका, डी भी आपका कंप्लीटली फिल्ड है और एस भी आपका हाफ फिल्ड है। अब ए जी प्लस की अगर बात की जाए, या यहाँ तक जो आपका कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक ये आपका नोबेल गैस का कॉन्फ़िगरेशन होता है। तो अगर ए जी प्लस की बात करी जाए ठीक है। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे हम लिखेंगे तो क्या होगा, यहाँ तक तो सेम आएगा, ठीक है, लास्ट में आपका एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कम होगा, ठीक। तो यहाँ पर क्या होता है कि Ag plus में ये जो आपका S है, ठीक है, इसी को तो इलेक्ट्रॉन अपना देना था, दे देता अगर तो आयनिक बॉन्ड बन जाता, बट मैंने आपको क्या बताया कि ये जो आपका बॉन्ड है AgCN का, ये है कोवलेंट बॉन्ड, आयनिक नहीं है। तो इसके पीछे क्या लॉजिक है कि जो आपका D है, D ऑर्बिटल है आपका, ठीक है, D शेल जो आपका है, इसके, इसकी जो कैपेसिटी होती है, इसकी कैपेसिटी बहुत ही वीक होती है, या आप कह लीजिए बहुत पुअर कैपेसिटी होती है इसकी। ये जो इसका शील्ड जो बनाता है प्रोटेक्शन के लिए, वो बहुत ही वीक बनाता है, बहुत ही पुअर कैपेसिटी है इसकी। इलेक्ट्रॉन्स जो बाहर घूम रहे हैं, ठीक है, उसके लिए S और P, ठीक है, इनकी कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, इनकी शील्डिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, लेकिन D और F की बहुत ही खराब होती है। तो इस वजह से क्या होता है कि ये जो आपका S है ना, S आपका न्यूक्लियस की तरफ जाकर चिपक जाता है, न्यूक्लियस से वो बाहर नहीं, बाहर नहीं निकल पाता। जब बाहर निकलेगा ही नहीं तो ये इलेक्ट्रॉन को दे ही नहीं पाएगा। जब ये इलेक्ट्रॉन को दे नहीं पाएगा तो आयनिक बॉन्ड नहीं बन सकता। इस वजह से क्या होता है कि ये AgCN के बीच में बॉन्ड जो है आयनिक नहीं बन पा रहा, इसलिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। तो शेयरिंग जहाँ पर होती है वहां पर क्या बनता है हमारा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, इसलिए यहाँ पर कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है। कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है, इसलिए जो यहाँ पर नाइट्रोजन है, इसके पास जो लोन पेयर है, ठीक है, वो जाकर के बैक साइड से अटैक कर रहा होता है। इसी वजह से यहाँ पर हमारा AgCN के केस में प्रोडक्ट बनता है N triple bond C, C triple bond N नहीं बनता। यही इसके पीछे पूरी लॉजिक है। तो इतना सारा कोई डिटेल में अगर आपको एग्जाम में पूछता है तो आप बताइएगा, अदरवाइज आप सिर्फ ये बताइएगा कि KCN या NaCN के केस में जो बॉन्ड है K और CN के बीच में, वो हमारा आयनिक बॉन्ड है, इसलिए उसमें अटैक कार्बन करता है बैक साइड से जाकर। बट AgCN में जो हमारा बॉन्ड है Ag और CN के बीच में, वो कोवलेंट बॉन्ड है, इस वजह से अटैक हमारा नाइट्रोजन का लोन पेयर करता है और वो पीछे से जाके अटैक कर रहा है, इसलिए हमारे प्रोडक्ट में भी NC बनता है, CN नहीं बनता। So that's all for today. I hope आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। किसी स्टूडेंट को अगर प्रॉब्लम आ रही है electronic configuration लिखने में तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकता है, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, या फिर आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, मैंने वहां पर ऑलरेडी वीडियोस अपलोड किए हुए हैं electronic configuration के, आप वहां से अच्छे से समझ सकते हैं। आज का वीडियो अगर यूजफुल लगा है तो इसे लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.